तो काफ़ी टाइम से मैं आप लोगों के कमेंट्स वगैरह देख रही थी कि आप लोगों ने बोला था कमेंट्स में कि आप अपनी to do list वगैरह शेयर करो हमारे साथ। आ, मतलब हो सकता है हमारे लिए भी वो यूज़फुल हो। अगर मेरी to do list आप लोगों के लिए यूज़फुल है तो बहुत अच्छी बात है। और अगर मेरी to do list में कोई भी कमी पेशी लगे, कुछ भी और मुझे एडिशन करना चाहिए उसमें, अगर ऐसा कोई सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे बताना कमेंट्स में, है ना? क्योंकि मैं भी जस्ट एक एस्पायरेंट हूँ आप लोगों की तरह ही, तो अगर आप लोगों के कुछ सजेशंस हो मेरे लिए तो प्लीज़ शेयर विथ मी। और जो भी मेरी to do list है वो मैं अभी आप लोगों को बता देती हूँ कि अभी जनवरी के लिए मैं क्या फॉलो कर रही हूँ, कैसे फॉलो कर रही हूँ, ठीक है। और मैं अपनी to do list किस तरीके से बना रही हूँ। इधर मैं आ, लिख देती हूँ जनवरी, ठीक है। तो स्पेलिंग सही है ना? हाँ। तो to do list देखो, अभी तो अभी अभी तो फ़िलहाल मैं इस तरीके से बना रही हूँ कि जैसे कि ये स्पीड मैथ्स का पार्ट है। सबसे पहले बात करते हैं क्वांट्स में। तो क्वांट्स में अभी नहीं, फालतू में गंदी हो रही है। हाँ, तो क्वांट्स में भी जैसे कि स्पीड मैथ्स का एक पार्ट होता है, तो simplification, quadratic equation, wrong number series और मिसिंग नंबर सीरीज़, ये चार पार्ट होते हैं स्पीड मैथ्स के। तो वैसे तो मैक्सिमम नंबर अगर देखा जाए कि कितना प्रैक्टिस करना चाहिए पर डे, तो वो ट्वेंटी समथिंग करना चाहिए, और उसके ऊपर आपकी स्पीड के ऊपर है कि आप कितना कर लेते हो एक दिन में, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें भी मैनेज करनी होती हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम ट्वेंटी करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे मैंने नंबर बहुत कम कम रखे हुए हैं, क्योंकि ये जो दो टॉपिक्स हैं मेरे, ये मतलब ऐसा मुझे लगता है कि ये मेरे अच्छे से क्लियर है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इसका नंबर बहुत कम रखा है, क्योंकि मुझे इसके साथ और ऐसे कई टॉपिक्स हैं जिसमें मुझे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना पड़ता है, तो यहाँ पे मेरा टाइम बच जाता है, ठीक है, और रेगुलर रिवाइज भी हो जाते हैं, सिर्फ इसीलिए मैंने यहाँ पे पाँच पाँच क्वेश्चंस रखे हुए हैं। फिर उसके बाद में रॉन्ग नंबर सीरीज़ और मिसिंग नंबर सीरीज़, इसमें मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पे पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन रखे हुए हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जैसे इसमें भी ना मेरे इस इन टॉपिक्स में भी मेरी बहुत कमियाँ हैं, इसीलिए मैंने ज़्यादा नंबर रखे हुए हैं। तो यहाँ से जो टाइम बचता है ना वो इसमें मेरा मैनेज हो जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इस तरीके से हैं। फिर जब इसमें भी अच्छे से टाइम मैनेज हो जाएगा ना, तो फिर मैं इन सब के नंबर इक्वल कर दूँगी, ठीक है। तो फिर धीरे धीरे क्या होता है, स्पीड भी बनती जाती है। और यहाँ पे पाँच पाँच क्वेश्चंस अगर मैं नहीं भी करूँ, जैसे मैं सोचूं कि ना रहने दो अगर टॉपिक क्लियर है, तो फिर रेगुलरिटी बिगड़ जाती है हमारी। फिर अगर हम जैसे अभी नहीं करेंगे सिंप्लीफिकेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो फिर बीस पच्चीस दिन बाद अगर हम देखेंगे तो हमारी स्पीड उतनी कम हो जाती है। इससे अगर मतलब कुछ ना कुछ क्वेश्चंस तो रख रखने ही चाहिए, भले ही आपके टॉपिक्स कितने भी अच्छे हों, रेगुलर रेगुलर अगर आप हर टॉपिक के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो कहीं ना कहीं टाइम भी मैनेज हो रहा है, क्वेश्चंस भी रिवाइज हो रहे हैं, कॉन्सेप्ट भी रिवाइज होते होते जाते हैं, ठीक है। I hope कि मेरी बात क्लियर हो गई हो आपको।
तो इसीलिए मैंने यहाँ पे नंबर जो है इस तरीके से मैनेज किए हैं। फिर arithmetic की प्रॉब्लम्स, अभी तो ज़्यादा से ज़्यादा फोकस अब सिर्फ प्रैक्टिस पर ही कर रही हूँ, क्योंकि फाउंडेशन वगैरह तो एक बार कर लिए हैं, और फिर चाहे कितनी बार भी आप फाउंडेशन कर लो, जब तक आप अलग अलग तरीके के क्वेश्चन सॉल्व नहीं करोगे वो फाउंडेशन करने का कोई मतलब नहीं होता। इसीलिए अब ज़्यादा से ज़्यादा जो फोकस होता है वो प्रॉब्लम्स पे होता है। फ़िलहाल अभी मैं डेली के मतलब फोर्टी क्वेश्चंस ही कर पा रही हूँ, थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चंस ही कर पा रही हूँ arithmetic के, ठीक है। तो अभी वही कर रही हूँ। यहाँ पे मैं नंबर मेंशन नहीं करती हूँ आगे, मतलब अभी नहीं किए हैं ऐसा नहीं है, मैं मैं करती नहीं हूँ, बस ऐसे माइंड में रहता है कि आज इतने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। उसके बाद में प्री लेवल में डी आई के सेट, पजल के सेट, यहाँ पे नंबर मेंशन नहीं है बट मैं लिख देती हूँ कि जैसे कि तीन डी आई सेट और तीन ही पजल के सेट। अभी फ़िलहाल इतना ही हो पा रहा है। कोशिश करनी है कि इसमें स्पीड बढ़े, जैसे जैसे स्पीड बढ़ेगी यहाँ पे नंबर भी इंक्रीज़ होंगे, ठीक है ना। तो आप समझ गए हो कि अभी स्पीड इतनी नहीं है, इसीलिए नंबर यहाँ पे तीन ही है अभी। और एडिटोरियल रेगुलर इंग्लिश के लिए निमिषा मैम से, ठीक है। और एरर के ट्वेंटी क्वेश्चंस, ट्वेंटी क्वेश्चंस करने के भी मेरे दो तरीके हैं, अ, मतलब कि दो तरीके इस तरीके से हैं। दस क्वेश्चंस की तो जैसे कि निमिषा मैम एरर कराती हैं, रेगुलर का एरर का जो वीडियोज़ आते हैं तो उसमें मिनिमम दस क्वेश्चंस ही होते हैं आई थिंक, तो मैं वहाँ से कर लेती हूँ और दस क्वेश्चंस मैं सेल्फ प्रैक्टिस करती हूँ। इस तरीके से अपना अपना थोड़ा तरीका होता है। और पैरा जंबल, इसमें थोड़ी सी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है पैरा जंबल का, तो अभी फ़िलहाल। अच्छा हाँ, एक चीज़ और, आप लोग पूछ रहे थे कि मैं प्रिपेयर कहाँ से कर रही हूँ, ये क्वेश्चन भी बहुत कॉमन देखने को मिला है मुझे कमेंट्स में, इसका भी मैं पूरा वीडियो देखना है एंड तक, मैं आप, आगे आप लोगों को जवाब देती हूँ, ठीक है। तो पैरा जंबल, पैरा जंबल का एक सेट एंड वोकेबलरी, वोकेबलरी ऐसे करती हूँ, मतलब जैसे रेगुलर ये एडिटोरियल पढ़ती हूँ ना यहाँ से, तो उसी के साथ साथ वोकेबलरी कर लेती हूँ। इसके बाद में करंट अफेयर की क्लास रेगुलर, रेगुलर नहीं करेंगे तो माइंड में प्रेशर बन जाता है कि कल क्लास नहीं की, परसों का भी रह गया, उसके पहले का भी रह गया, तो फिर इससे डेली का बर्डन क्यों बढ़ाना, रेगुलर क्लास करती हूँ, एक घंटे की क्लास होती है, दिल पे पत्थर रख के सुननी पड़ती है, सुननी भी पड़ती है, नोट्स भी बनाने पड़ते हैं, सब करना पड़ता है भाई, मुझे क्या सभी को करना पड़ता है, ठीक है। और quant में मेंस की डी आई, रीजनिंग में मेंस का पज़ल और पेंडिंग, हाँ ये एस बी आई clerk, मतलब ये मैं to do list share कर रही हूँ ना, ये मेरी आज की to do list है। तो ये मेरा कल, कल नहीं शायद मैंने परसों ये वाला मॉक दिया था एस बी आई clerk का, तो उसका एनालिसिस करने का मेरे पास टाइम नहीं बचा था और फिर मुझे बहुत तेज़ नींद भी आ रही थी, तो इसीलिए मैंने क्या किया, नेक्स्ट डे पे डाल दिया था कि कल इसका एनालिसिस करना है, सबसे पहले उठ के करना है। लेकिन वो आलसियों का होता है ना, आ, मतलब मुझे याद था कि मुझे एनालिसिस करना है, लेकिन आ, फिर मैंने सोचा कि शाम को कर लूँगी, फिर मैंने अभी करूँगी। अब मैं इसको अभी सबसे पहले मैं अभी करूँगी इसको, ठीक है। और रिवीजन ये मैंने इसलिए रखा हुआ है यहाँ पे क्योंकि पिछले तीन चार दिनों से मैंने पिछली प्रीवियस डेज़ की जो न्यूज़ थी, जो भी करंट अफेयर था, वो मैंने रिवाइज़ नहीं किया था, तो इसलिए मैंने बीस मिनट इसमें डाल दिए, मतलब पंद्रह बीस मिनट तो हो ही जाएगा। पिछला जो भी है उस पर सब पे नज़र डाल लेंगे एक बार, तो थोड़ा सा क्या होता है रिवाइज़ हो जाता है। वैसे तो करंट अफेयर कितना भी याद करो इतनी ईजिली याद नहीं होता है, लेकिन अपना काम है रिवीजन करना, तो बस करते चलो करते चलो करते चलो, कुछ ना कुछ तो आउटपुट निकलेगा ही, है ना। इतनी सिंपल सी मेरी टू do list है, कुछ कमी लगे तो मुझे कमेंट्स में बताना। हाँ, अब मैं अब आप लोग पूछ रहे थे कि मैं किससे प्रैक्टिस कर, मतलब सॉरी किससे तैयारी कर रही हूँ। काफ़ी लोगों के कमेंट्स थे कि अड्डा का सब्सक्रिप इस देखो इस वीडियो में ना आप लोगों के मैं वो वाले जवाब दे देती हूँ जो मुझे काफ़ी सारे देखने को मिले कमेंट्स में, कि मुझे एग्जैक्ट नाम तो याद नहीं है, लेकिन हाँ मेंशन किया था आप लोगों ने कि हम अड्डा से अड्डा टू फोर सेवन से प्रिपेयर करें या अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लें, अड्डा का क्या यूज़फुल है क्या, इस तरीके से। बताओ कितनी गंदी वो हो गई, छोड़ो। अड्डा टू फोर सेवन से प्रिपेयर करें या अनअकैडमी से करें। तो देखो ऐसा है कि मैं अनअकैडमी से प्रिपेयर करती हूँ, ठीक है। मैं अड्डा का रिव्यू नहीं दे सकती क्योंकि मैंने उसको यूज़ ही नहीं किया। अड्डा का पैकेज मैंने लिया, मतलब अड्डा का जो बैच है वो मैंने बाई नहीं, परचेज़ ही नहीं किया, तो फिर मैं इसका, मैं इसके बारे में कुछ बुरा भी नहीं बोल सकती, है ना। क्योंकि जिसको देखो जो जो ये वीडियो देख रहा है, अगर आपने अड्डा टू फोर सेवन से आप तैयारी कर रहे हो या आपको पता है कि वहाँ का क्या कैसा बैच है, क्या कैसा कोर्स है, तो आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताना। होता क्या है कि जितने लोग भी कमेंट सेक्शन में आते हैं तो उनके काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर हो जाते हैं, है ना। तो मतलब आपकी मर्ज़ी, अगर आपको शेयर करना हो तो आप लोग शेयर कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होते हैं, काफ़ी सारे एस्पायरेंट होते हैं, काफ़ी सारे beginners होते हैं जिनके डाउट्स कमेंट सेक्शन में क्लियर हो जाते हैं। तो जिसने मुझसे ये पूछा था कि अड्डा टू फोर सेवन का सब्सक्रिप्शन लें या अनअकैडमी का लें, तो अड्डा टू फोर सेवन का तो मैं रिव्यू नहीं कर सकती क्योंकि मैंने नहीं लिया, ठीक है। और फिर एक तरीका ये भी होता है कि आप जैसे अड्डा टू फोर सेवन की काफ़ी सारी क्लासेस होती हैं यूट्यूब पे, तो आप वहाँ से एक बार एक्सपीरियंस कर सकते हो। जैसे कि जो टीचर, जिन टीचर्स के आप पेड बैच खरीदने का सोच रहे हो, तो अगर आपको जैसे डेमो क्लास लेना है और दूसरी चीज़ ये कि अगर आपको एक्सपीरियंस करना है कि वो टीचर कैसा पढ़ा रहे हैं, तो आप एक बार उनकी फ्री क्लास लेके देख लो, ठीक है। इस वहाँ से भी थोड़ा बहुत लग, एक वो होता है ना आइडिया लग जाता है कि ये टीचर इस तरीके से पढ़ाएंगे, उस तरीके से पढ़ाएंगे, तो एक वहाँ से आप आइडिया ले सकते हो। और बाकी तो मैं ये बोलूँगी मुझे अड्डा का कोई भी आ, कुछ भी मतलब आइडिया नहीं है। जिस किसी को भी हो तो आप लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना, इससे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के डाउट्स क्लियर हो जाते हैं। मैंने, मैं अनअकैडमी यूज़ करती हूँ, अनअकैडमी से मैंने सब्सक्रिप्शन ले रखा था, लेकिन दुख की बात यह है कि अभी दस पंद्रह दिन पहले ही जो मेरा सब्सक्रिप्शन है वो रिमूव हो चुका है। और लेकिन पता है उससे भी दुख की बात यह है कि मैंने उसको सिर्फ थर्टी टू फोर्टी परसेंट ही यूज़ किया हुआ था।
बस इतना ही मैंने यूज़ कर पाया था उसको, क्योंकि मैंने दोबारा से प्रिपरेशन शुरू की थी, जैसा मैंने आप लोगों को बताया था शायद सितंबर अक्टूबर से ही, तो मैंने थर्टी फोर्टी परसेंट ही यूज़ कर पाया था उसको। और क्योंकि उससे पहले मेरे सेमेस्टर एग्ज़ाम्स वगैरह थे, उन सब के ट्रैप में ऐसा फंस के रह गए हम कि हमारा अनअकैडमी का जो है fifty to sixty percent waste हो गया। तो अभी दस पंद्रह दिन पहले ये रिमूव हो चुका है, तो अभी करेंटली मैं बिल्कुल फ्री स्टडी कर रही हूँ, करेंटली फ्री पढ़ रही हूँ यूट्यूब से, ठीक है। और दूसरी चीज़, कुछ टाइम बाद आफ्टर सम डेज़ इसको फिर से दोबारा से बाय कर लेंगे, लेकिन जब तक इसको नहीं बाय नहीं परचेज़ कर रहे हैं इस अनअकैडमी को दोबारा से, तब तक मैं करेंटली फ्री ही पढ़ रही हूँ, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों के काफ़ी सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो चुके होंगे इस वीडियो से। वीडियो कैसा लगा बताना, अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना प्लीज़, ठीक है। और कोई भी सजेशन हो, कोई भी क्वेरी हो, आ, मतलब कुछ भी हो, और कमेंट सेक्शन में बताना वीडियो वगैरह, वीडियो कैसा लगा। और हाँ, इस वाले ये मतलब ये जो टू do list है, मतलब आज का जो भी स्टडी व्लॉग रहने वाला है वो मैं अपलोड करने वाली हूँ जल्द ही, तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। और इस स्टडी व्लॉग का थोड़ा सा वेट करना, मतलब जस्ट कल परसों में मैं इसको वापस से अपलोड कर दूँगी।